हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Vivo Y21T के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके DPI के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में DPI को चेंज करेंगे। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, DPI change करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करें, उसके बाद हमें सिस्टम पे क्लिक करना है। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को क्लिक करना है यहाँ पे डेवलपर ऑप्शंस पे। ओके, एकदम बॉटम में मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस। अगर आप लोगों के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस नहीं है तो इसको इनेबल कर लीजिएगा। किस टाइप से इनेबल किया जाता है इस टॉपिक के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पे देखिए डेवलपर ऑप्शंस में आने के बाद हमें स्मॉलेस्ट विद नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, तो हम यहाँ पे ढूंढ लेते हैं। देख सकते हैं स्मॉलेस्ट विद नाम का ऑप्शन आ चुका है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप लोग को जितना भी DPI रखना है आप लोग रख सकते हैं। काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि मिनिमम कितना रखे, मैक्सिमम कितना रखे, तो देखिए डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर कि आप क्या यूज़ करते हैं अपने फ़ोन में, उसके हिसाब से आप लोग DPI रख सकते हैं। अगर आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस है, आप लोग सर्च बार पे क्लिक करें और सिर्फ आप लोग यहाँ पे अगर विद ही लिखेंगे तो आप लोगों के फ़ोन में स्मॉलेस्ट विद आ गया, इस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप लोगों को रीडायरेक्ट कर देगा DPI के फीचर पे और यहाँ से आप लोग DPI को चेंज कर सकते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.